Prevention is better than cure. अब इस प्रोवर्ब को भूल के हमें एक नया फ्रेज याद कर लेना चाहिए, Nero fiddled while Rome burned. ऐसा कभी ना हो, लेकिन वर्तमान में परिस्थितियां ऐसे सोचने पे मजबूर कर रही हैं। डर है, ऐसे वीडियोस विचलित करते हैं। Welcome to tribe. नमस्कार, मैं नरेंद्र। कोरोना से इफेक्टेड लोगों में वृद्धि हुई है। पांच आईटीबीपी रिकांगपिओ और सतारा जंगी में, दोनों ही जगह ये जवान क्वारंटाइन थे। आईटीबीपी एरिया रिकांगपिओ और जंगी को कंटेनमेंट एरिया घोषित कर दिया गया है। अब इन टोटल मामले 30 हो गए हैं, जिनमें से 27 एक्टिव हैं और अब KINNAUR में 3 कंटेनमेंट एरियाज हैं। इस वीडियो का उद्देश्य सतर्क करना है। क्यों, आइए जानते हैं। देश का पब्लिक हेल्थ सिस्टम जग जाहिर है। India's public hospitals have only seven lakh thirteen thousand nine hundred eighty six beds, including 35,699 in intensive care unit, 17,850 ventilators, according to the recent study by Economics and Policy and Princeton University. India पीछे है ब्रिक्स नेशन में। जब बात आती है स्पेंडिंग की, तो according to National Health Profile 2018, India's public health spending is less than 1% of country's GDP, जो कम है भूटान से, जो 2.5%, श्रीलंका 1.6%, नेपाल 1.1 और मालदीव्स 9.4%। अब बात आती है कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो ऐसा इसलिए हो रहा है डेवलपिंग नेशन का स्टेटस है इंडिया के पास। स्टेट्स में भी हेल्थ को लेकर बहुत डिफरेंसेस हैं। केरला जहां पे टॉप का स्थान रखता है, वहीं पर यूपी, बिहार बॉटम स्थान पे आते हैं। अब अगर हिमाचल की बात करें तो हिमाचल बजट 2020 के मुताबिक लगभग 2702 करोड़ हेल्थ के पीछे खर्च किया जाएगा, जो 6% होता है जीडीपी का। और ट्राइबल एरियाज के लिए 1758 करोड़, जाहिर है काफ़ी स्पेंड किया जा रहा है। तो लाजमी है कि दूसरे कई स्टेट्स से अच्छा परफॉर्म करने की कैपेबिलिटी रखता है, लेकिन हिमाचल की अपनी दिक्कतें हैं। मसलन वेकेंट स्पेसेस का अधिक होना, पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर पे अटेंशन पे ना कर पाना, कोरोना के दौर पे जनजातीय क्षेत्र KINNAUR अपने ही पहले के प्रॉब्लम के ऊपर और प्रॉब्लम से जूझ रहा है। टोटल 3 वेंटिलेटर्स, 2 वर्किंग कंडीशन में है, एक असेंबल करना बाकी है, एक डेडिकेटेड कोविड सेंटर में है और 2 प्राइवेट हॉस्पिटल में है। डेडिकेटेड कोविड सेंटर में 28 बेड्स की अवेलेबिलिटी है। प्रशासन की ओर से अभी तक चिन्हित तो कर दिया गया है कहां-कहां in future dedicated Covid centre बनने हैं, लेकिन अभी फाइनल नहीं हुआ है। टीएसी मेंबर शांता नेगी के ओर से भी वेंटिलेटर बेड्स की उपलब्धता के लिए गवर्नर हिमाचल से आग्रह किया गया। 3 महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया है, इक्विपमेंट का अभाव। ये तो रही रिसोर्सेज की बात जो KINNAUR के पास बहुत कम है। अब थोड़ी बात ट्रस्ट लेवल की।
Himachal pradesh का district Kinnaur, total area 6401 square kilometre, population लगभग 1 लाख, 2011 सेंसस के अनुसार 13 लोग पर square kilometre area. Green zone का स्टेटस मेंटेन रखा लॉकडाउन पीरियड के दौरान, लेकिन अब कोरोना संक्रमितों में वृद्धि हो रही है। एक रिसर्च पेपर के अनुसार भारत की नौकरशाही ने अभी तक 400 से अधिक फैसले लिए हैं। निर्णय भूगोल, सामाजिक संरचना इत्यादि को देखकर लिए जाते हैं। किन्नौर के प्रशासन ने भी समय समय पर डिसीजन लिए, लेकिन रिसेंटली एक चूक ने स्थिति को बदल के रख दिया। चूक थी कांगड़ा से संबंध रखने वाले दो पुलिसकर्मियों की। बिना जांच हिस्ट्री जाने उनसे सेवा ली गई। ये जानते हुए भी कांगड़ा में नंबर ऑफ केसेस अधिक हैं। बता दें ये फैसला लॉक अनलॉकडाउन चरण एक का था, जहां गाइडलाइंस ही कुछ ऐसी थी। खौफ का माहौल तब पैदा हुआ जब पता चला कि टेस्ट रैंडम थे। फ्रंटलाइन वर्कर्स को लेकर थोड़ी सी सतर्कता बरती जा सकती थी। नतीजा अब पूरा का पूरा समाज असमंजस के और भय के माहौल में है। किन्नौर में कम्युनिटी का विश्वास प्रशासन से उठता सा दिख रहा है। खुद से फैसला लिया जा रहा है, सोचा जा रहा है अपने को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। जगह जगह पे पब्लिक बैरियर्स, बसों की सेवा लेने से इनकार, बाहरी व्यक्ति का गांव में आना निषेध, इवन आईसीएमआर से लिया गया नेगेटिव होने का सर्टिफिकेट मान्य नहीं है। एम्पावरमेंट का होना और विश्वास की कमी से फैसले लेने में डिफरेंस है। प्रशासन को ये समझना होगा। लोकतंत्र के लिए इन्हें अच्छे संकेत नहीं मान सकते, और खासकर महामारी के दौरान। अफवाहों का माहौल गर्म है। जागरूकता फैलाने के लिए बड़े पैमाने पर काम छेड़ा गया था लॉकडाउन के दौरान, लेकिन अब उसमें कमी सी लग रही है। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम निश्चिंत हो गए हों। रिसेंट इंसिडेंट्स ट्रस्ट फैक्टर की को बढ़ाने की डिमांड करते हैं। ट्रस्ट और फियर की जब बात आती है तो बेस्ट एग्जाम्पल होते हैं चाइना और न्यूजीलैंड। चाइना जहां फियर और न्यूजीलैंड जहां ट्रस्ट। न्यूजीलैंड और चाइना में लॉकडाउन उठ जाने के बाद सब सामान्य हो गया, लेकिन अब रीअकरेंस के केसेस आ रहे हैं। ऐसे में न्यूजीलैंड का ट्रस्ट फैक्टर पहले की तरह काम करेगा और विश्व में एक्लोड्स लेगा, ऐसा माना जा रहा है। कारण ट्रांसपेरेंसी और ट्रस्ट गवर्नमेंट पे। वहीं चाइना के लिए ऐसा कह पाना मुश्किल है। जानकारों का मानना है कि अपने पड़ोसियों के साथ लैंड डिस्प्यूट को बढ़ाने के पीछे का कारण भी यही है। आने वाले समय में इकोनॉमिक बर्डन बड़ा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऑयल के प्राइसेस अप हुए हैं। हिमाचल में इलेक्ट्रिसिटी महंगी होने जा रही है। प्राइवेट बस ऑपरेटर्स ने किराए में बढ़ोतरी की डिमांड रख दी है। लोग डरे हैं, लोग अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए बैरियर्स का निर्माण कर रहे हैं। मृत शवों को संदेह की दिखा, संदेह की नज़र से देखा जा रहा है। हाल ही में स्पीति में इंसिडेंट जहां कृषि मंत्री के काफिले को रोका गया और अब उन महिलाओं पर केस दर्ज हुआ है। उन महिलाओं के सपोर्ट में बहुत सी संस्थाएं आगे आई हैं। ये सब क्या दर्शाता है? यही प्रूव होता है कि कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप है एडमिनिस्ट्रेशन, गवर्नमेंट और आम आदमी के बीच में, और ऐसे इंसिडेंट गैप को और बढ़ा रहे हैं। 2.0 बाबा नगर पूरा का पूरा डेजर्टेड दिखता है। साइकोलॉजी की बेसिक सी बात है, पहले आदमी जेस्चर से ही काम चलाता था, बाद में शब्दों का प्रयोग किया ताकि मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो। 30 जून को 6 महीने हो गए हैं जब पहली बार चाइना से रिपोर्ट WHO तक पहुंची थी। WHO के अनुसार ठहराव की स्थिति दूर की बात है। नंबर ऑफ केसेस में लगातार वृद्धि हो रही है। WHO के अनुसार it has brought out best and worst of the humanity. WHO director general ने आह्वान किया एम्पावरमेंट के लिए, सशक्तिकरण, ताकि आम आदमी हेल्पलेस महसूस ना कर पाए, हाइजीन का ख्याल रखे और रिलायबल सोर्सेज से इंफॉर्मेशन ले। सर्विलेंस, ट्रेसिंग और क्वारंटाइन कॉन्टैक्ट्स पे काम करना होगा। अर्ली आइडेंटिफिकेशन करनी होगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाइफ्स को सेव किया जा सके। एक्सेलरेट करना होगा रिसर्च को, पॉलिटिकल लीडरशिप को भी दूरदर्शिता दिखानी होगी। WHO hi tech solution की बात नहीं कर रहा है, वो जस्ट बेसिक गाइडलाइंस को फॉलो करें इसकी बात कर रहा है। अफवाहों पे विश्वास ना करें, आम आदमी सरकार का सहयोग करें, प्रशासन भी आम आदमी के साथ एक ट्रस्ट डेवलप करें, तभी हम इस बीमारी कोरोना के खिलाफ जंग को जीत सकते हैं। धन्यवाद।